एक ऐसा वाइरस जो कोविड सार्स और तो और प्लेग से भी ज्यादा खतरनाक है आपको पता ही हुआ कि जब भी प्लेग का कोई भी वेवाता थे तो गाउं के गाउं तो छोड़ो सार के सारी साफ हो जाते हैं यह वाइरस हमारे धर्ती पर कोई साल दो साल पहले आया है मैं आपको बता दूँ कि यह खतरनाक वाइरस हमारे धर्ती पर पिछले 48-49 सालों से मौझूद है लेकिन बर्फ के नीचे दबे होने की वज़य से हम इंसानों का कोई भी भी हान ही नहीं पहुचा पाए लेकिन जैसे जैसे गलोबल वार में बढ़ रही है यह सारे वाइरसे जो बर्फ के नीचे दबे हुए थे यह बर्फ के ऊपर हा रहे है और ऐसे में रसिया के साइबेरिन इलाके में मौझूद है जहिल में फिरंच सानटिस्टों को तेरे ऐसे ऐसे खतरनाक वायरस मिले है जम्याद से जोब् Healthcare लाइरस के नाम से जानते है रह सकता है आप लोगों को तो पता ही होगा कि कुरोणा वाइरस किसी भी मिटल पे सिर्फ 12 गंटे जिन्दा रह पाता है उसके बाद वह मर जाता है लेकिन यहां तो कोई वाइरस 49,000 सालों से जिन्दा है और पता नहीं कितने सालों तक और जिन्दा रहेगा तो प्रॉब्लम तो कई आप ही सोचो कि एक वाइरस जो 12 गंटे के बाद सोते हमर जाता है वह इस दुनिया फर में इतनी बड़ी डिजीज फैला गया तो सोचो वह वाइरस 48,000 सालों से आज तक मरा ही नहीं है वह हमारे धर्ती पर क्या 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 कर डालेगा तो देखो यह वाइरस रसिया क 2013 में भी एक फ्रेंज साइंटिस्टों कदल इसी जगह पे गया था और वहाँ पर भी उन्होंने 30,000 साल पूराने वाइरस को ढूड़ निकाला था इस बार 42,000 साल पूराने वाइरस को ढूड़ निकाला है तो यह जगह बहुत ही ज़्यादा वाइरस से भरा हुए यह जो आत्सुब नाम का पूरा एरिया है यहां पर अधिक्तर परमा फ्रोष्ट पायाते हैं मैं आपको बता दूँ कि परमा फ्रोष्ट टाइप आफ एक ग्लेसियर सी है लेकिन इसकी एग डेंसिटी नॉर्मल ग्लेसर के पेच्छा बहुत ही ज़्यादा होती है और इसी वज़ वायरस दब गया था गर आप किसी भी कॉंपिटेटिव एक्जाम की तैयारी कर रहे हो तो उस एक्जाम में कभी भी पूछा जा सकता है कि वाट इस परमा फ्रोष्ट यानि कि परमा फ्रोष्ट क्या हो जाते है और इतना ज्यादा कठोर होने की वज़़े से वह बहुत ही जल्दी पिखलते नहीं जाब इस बास इमेजन तो करी सकते हो कि आज ग्लोबल वार्मिंग किस हद तक जा चुकी है क्योंकि अब परमा फ्रोष्ट भी पिखलना शुरू कर गए इनी सारी परमा फ्रोष्ट पिखलने कारट बहुत सारे वायरस हो गए हैं बाकी हुए वायर वायरस का चक किया गया तो पता चला कि इनमें से एक वायरस का एज तो साड़े और तालीस हजार साल पुराना है वेज्ञानिकों ने पेंडूरा वायरस एड़ोमा रखा जिसका नाम बात में चलकर जोंबी वायरस हो गया अब जैसे ही लोगों के अंदर हड़कंब मचना जायज था क्योंकि हॉलिवड ने हमारे अंदर जो खौब बना रहा है जब इस वायरस को पहली बार खो जा गया था तो यह वायरस कुछ ऐसा दिखता था और इस वायरस के अंदर कोई भी हल चल नहीं लेकिन बात में यह एक्टिव हुआ तो कुछ ऐसा दिखने लगा और यह 48-4-4 सालों के बाद कैसे ऐसे हो सकता है रिसी वायरस वैज्यानिकों ने इसको नाम जोंबी दे दिया और तब से जोंबी वायरस के नाम से जाने जाने लागा अब हम बात करते हैं कि क्या यह वायरस स्रीमुच हम इंसानों के लिए खतरनाक है या फिर नहीं तो देखो